इंडियन मार्केट में आए दिन कोई ना कोई कार लॉन्च होती रहती है और आज हम ऐसी ही तेरह upcoming Suv's की बात करेंगे जो कि आने वाले साल 2025 में भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। पर उससे पहले अगर आप Comfy Cars में नए आए हो तो इस channel को subscribe करके बेल आइकन दबा देना। तो यहाँ पर नंबर वन पर आती है रेनॉल्ट डस्टर। डस्टर एक फाइव सीटर एसयूवी है जो कि वापसी भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। इस कार की प्राइसिंग चालू होगी नौ लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन पंद्रह लाख रुपए के अंदर दिया जाएगा। जो लुक्स एंड डिजाइन है वो टोटली आपको नया मिलेगा। देखने में कार बहुत ही स्पोर्टी, स्टाइलिश और बहुत ही शानदार लगती है। वहीं अगर बात करते हैं इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट्स, एलईडी डीआरएल, नीचे आपको एलईडी फॉग लैम्प, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको एलईडी इंडिकेटर दिए जाएंगे। 17 इंचेस के डुअल टोन एलॉय व्हील्स मिलेंगे और 200 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाएगा। इंजन यहाँ पर आपको मिलेगा 1.2 लीटर का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन और 1.5 लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन। हाइब्रिड से आप तकरीबन 22 के एम पी एल तक का माइलेज निकाल लोगे। 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। इंटीरियर से बात करते हैं तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स हैं जैसे कि हो गया 10.25 इंच का infotainment system, TFT driver display, dual zone climate control, heads up display, 6 airbags, ABS, EBD, lane keep assist, ये सब कुछ आपको दिया जाएगा। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च होने वाली है तो जनवरी स्टार्टिंग में ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर टू पर आती है निसान किक्स। किक्स एक five seater mid size SUV है जो कि आपको काफ़ी पसंद आएगी। इस कार की प्राइसिंग चालू होगी नौ लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन पंद्रह लाख रुपए के अंदर दिया जाएगा। जो लुक्स एंड डिजाइन वो काफ़ी मॉडर्न और स्लीक है, देखने में कार बहुत ही स्पोर्टी और प्रीमियम लगती है। वहीं अगर बात करते हैं इसके लाइटिंग वगैरह के बारे में तो फ्रंट में आपको ऑल एलईडीज़ का सेटअप ऑफर किया जाएगा, तो नाइट में आपको विजिबिलिटी को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। वहीं पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको एलईडी इंडिकेटर दिए जाएंगे। इसमें आपको एटीन इंचेस के अलॉय व्हील्स का ऑप्शन मिलेगा और जो ग्राउंड क्लियरेंस है आपको दो सौ एम एम का दिया जाएगा। इंजन यहाँ पर आपको दिया जाएगा 1.2 लीटर का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन और 1.5 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। इंटीरियर से बात करते हैं तो आप पांच लोग आराम से ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर जैसे कि हो गया 8 inch infotainment system, digital driver display, heated steering wheel, cruise control, remote engine start, 6 airbags, ABS, EBD, lane assist, ये सब कुछ आपको दिया जाएगा। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च होने वाली है तो मिड जनवरी में ये कार लॉन्च हो जाएगी। नंबर थ्री पर आती है होंडा ब्रीज। ब्रीज एक five seater mid size SUV है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी टेन लाख रुपीस से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन सत्रह लाख रुपए के अंदर दिया जाएगा। जो लुक्स एंड डिजाइन में काफ़ी बोल्ड, एग्रेसिव और स्टाइलिश देखने में कार बहुत ही खूबसूरत लगती है। वहीं अगर बात करते हैं इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट्स, एलईडी डीआरएल, नीचे आपको एलईडी फॉग लैम्प, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको एलईडी इंडिकेटर दिए जाएंगे। इसमें आपको सेवनटीन इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे और जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो आपको वन नाइन्टी सिक्स एम एम का दिया जाता है।
इंजन यहाँ पर आपको ऑफर किया जाएगा 1.5 लीटर का आईवी टेक पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 130 bhp की पावर और 210 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा। 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और 6 स्पीड का ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन आपको दिया जाएगा। इंटीरियर से बात करते हैं तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से ट्रैवल कर लोगे। स्पेस और कंफर्ट आपको बहुत ही अच्छा दिया जाता है। फीचर्स आपको मिलते हैं 10 inch infotainment system, digital driver display, blind spot, dash cam, air purifier, safety के लिए 6 एयरबैग्स, ABS, EBD और आपको एडास सिस्टम भी दिया जाएगा। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो जनवरी एंड में ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर फोर पर आती है सुजुकी विटारा। विटारा एक फाइव सीटर कॉम्पैक्ट एसयूवी है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी आठ लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन पंद्रह लाख रुपए के अंदर दिया जाएगा। जो कार का लुक्स एंड डिजाइन है वो इस कार का बेस्ट पार्ट है, क्योंकि ये कार देखने में सिंपल और डिसेंट लगती है पर बहुत ही खूबसूरत और प्यारी दिखती है। वहीं अगर बात करते हैं इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको LED projector headlamp, LED DRL, नीचे आपको एलईडी फॉग लैंप, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको बल्ब इंडिकेटर दिए जाएंगे। यहाँ पर आपको सेवनटीन इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे और 200 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाता है। इंजन आपको इस कार में ऑफर किया जाता है 1.5 लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन और 1.5 लीटर का सीएनजी इंजन, जिसमें आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और 6 स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। इंटीरियर से बात करते हैं तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर जैसे कि seven inch infotainment system, dual zone climate control, heads up display, six airbags, ABS, EBD, lane assist, hill hold assist, cruise control, ऐसे सारे फीचर्स आपको दिए जाते हैं। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो फरवरी स्टार्टिंग में ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर फाइव पर आती है टोयोटा रश। रश एक सेवन सीटर एसयूवी है जो कि एक बड़ी फैमिली को काफ़ी पसंद आएगी। इस कार की प्राइसिंग चालू होगी नौ लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन पंद्रह लाख रुपए के अंदर दिया जाएगा। जो लुक्स एंड डिजाइन है वो सिंपल और डिसेंट है, पर कार देखने में बहुत ही ज़बरदस्त और प्यारी लगती है। वहीं अगर बात करते हैं इसके इलेक्ट्रिकल मतलब लाइटिंग के बारे में तो फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट्स, एलईडी डीआरएल, नीचे आपको हेलोजन फॉग लैम्प, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको बल्ब इंडिकेटर दिए जाते हैं। सेवनटीन इंचेस के डुअल टोन एलॉय व्हील्स मिलेंगे और वन नाइन्टी फोर एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाता है। इंजन यहाँ पर आपको एक ही मिलता है जो कि है 1.5 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाता है। इंटीरियर से बात करते हैं तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से ट्रैवल कर लोगे। आप सात लोग को कोई भी दिक्कत नहीं होगी, कंफर्ट को लेकर, स्पेस को लेकर भी दिक्कत नहीं आएगी। फीचर्स आपको मिलते हैं seven inch infotainment system, steering wheel mounted control, auto AC, keyless entry भी आपको इस कार में दी जाती है, लेदर अपॉल्स्ट्री मिलेगी, six airbags, ABS, EBD, lane keep assist, ये सब कुछ आपको मिल जाएगा। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च होने वाली है तो ये कार जनवरी एंड में लॉन्च हो जाएगी। नंबर सिक्स पर आती है किया निरो। निरो एक फाइव सीटर एसयूवी है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 11 लाख रुपीस से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 20 लाख रुपए के अंदर दिया जाएगा। जो कार का लुक्स एंड डिजाइन है वो इस कार का बेस्ट पार्ट है, क्योंकि ये कार देखने में बहुत ही स्टाइलिश और प्रीमियम लगती है। वहीं अगर बात करते हैं इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट्स, एलईडी डीआरएल, नीचे आपको एलईडी फॉग लैंप, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और यहाँ पर आपको एलईडी इंडिकेटर दिए जाते हैं। इसमें आपको सेवनटीन इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे और वन नाइन्टी सेवन एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाता है।
इंजन आपको इस कार में ऑफर किया जाएगा 1.6 लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको तकरीबन 22 के एम तक की माइलेज मिल जाएगी। वहीं दूसरा इंजन आपको 1.5 लीटर का डीजल इंजन दिया जाएगा, जिसमें आपको ट्रांसमिशन मिलते हैं सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन। इंटीरियर से बात करते हैं तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से ट्रैवल कर लोगे, स्पेस और कंफर्ट को लेकर दिक्कत नहीं आएगी। फीचर्स आपको मिलेंगे 10 inch infotainment system, digital driver display, ambient lighting, steering wheel mounted control, smart cruise control, leather seats, six airbags, ABS, EBD, ये सब कुछ आपको मिल जाएगा। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो मिड फरवरी में ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर सेवन पर आती है जीप रेनेगेड। रेनेगेड एक प्रीमियम फाइव सीटर एसयूवी है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 14 लाख रुपीस से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 23 लाख रुपीस के अंदर दिया जाएगा। जो कार का लुक्स एंड डिजाइन वो काफ़ी एग्रेसिव है और देखने में कार बहुत ही बोल्ड लगती है, तो इसका जो रोड प्रेजेंस रहेगा वो बहुत ही शानदार निकल कर आने वाला है। इलेक्ट्रिकल्स की बात करते हैं तो फ्रंट में आपको सर्कुलर शेप में एलईडी हेडलाइट्स, उसी में इनबिल्ट एलईडी डीआरएल, नीचे आपको एलईडी फॉग लैंप, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको एलईडी इंडिकेटर दिए जाते हैं। एटीन इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे, दो सौ पाँच एम एम का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाएगा और इसमें आपको फोर एक्स फोर की कैपेबिलिटी भी दी जाती है। इंजन यहाँ पर आपको मिलेगा 1.5 लीटर का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको ट्रांसमिशन मिलेगा सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन। इंटीरियर से बात करते हैं तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से ट्रैवल कर लोगे, स्पेस को लेकर दिक्कत नहीं आएगी। कार में आपको फीचर्स मिलेंगे 10.25 इंच का infotainment system, dual zone climate control, TFT driver display, heads up display, six airbags, ABS, EBD, lane keep assist, ADAS system, ये सब कुछ आपको ऑफर किया जाएगा। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो मिड 2025 में ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर एट पर आती है Toyota Corolla Cross. Corolla Cross एक five seater mid size SUV है जो कि आपको काफ़ी पसंद आएगी। इस कार की प्राइसिंग चालू होगी ट्वेल्व लाख रुपीज़ से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन ट्वेंटी वन लाख रुपीज़ के अंदर दिया जाएगा। इस कार को डीएनजीए प्लेटफॉर्म पर बनाया गया जो कि एक बहुत ही ड्यूरेबल और मजबूत प्लेटफॉर्म है। जो कार का लुक्स एंड डिजाइन है वो इस कार का बेस्ट पार्ट है क्योंकि ये कार देखने में बहुत ही स्टाइलिश, प्रीमियम और लग्जरी लगती है। वहीं अगर बात करते हैं इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको LED projector headlamp, LED DRL, नीचे आपको एलईडी फॉग लैंप, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको एलईडी इंडिकेटर दिए जाते हैं। 18 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे और जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो आपको 197 mm का दिया जाता है। इंजन आपको यहाँ पर मिलता है 1.5 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन और 1.8 लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। इंटीरियर से बात करते हैं तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर जैसे कि हो गया eight inch infotainment system, steering wheel mounted control, dual zone climate control, six airbags, ABS, EBD, blind spot monitoring, engine start stop button और कार में आपको मून रूफ भी दिया जाता है। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च होने वाली है तो ये जो कार है यहाँ पर जनवरी एंड में लॉन्च हो जाएगी। नंबर नाइन पर आती है होंडा पायलट। पायलट एक बहुत ही ज़बरदस्त सेवन सीटर एसयूवी है जो कि आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगी। इस कार की प्राइसिंग चालू होगी 20 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 30 लाख रुपए के अंदर दिया जाता है।
जो कार का लुक्स एंड डिज़ाइन वो काफ़ी एग्रेसिव और बोल्ड है, देखने में कार बहुत ही ज़बरदस्त लगती है। वहीं अगर बात करते हैं इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको ऑल एलईडीज़ का सेटअप मिलेगा, तो नाइट में आपको विजिबिलिटी को लेकर कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। वहीं पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको एलईडी इंडिकेटर दिए जाएंगे। 20 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे और आपको 210 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाएगा। आपको इंजन इस कार में ऑफर किया जाएगा 2 लीटर का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 6 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। इंटीरियर से बात करते हैं तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे, स्पेस को लेकर दिक्कत नहीं आएगी। फीचर्स की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको मिलेगा 10 inch infotainment system, TFT driver display, heated and ventilated front seats, dual zone climate control, ADAS system, blind spot, 6 airbags, ABS, EBD सब कुछ आपको मिल जाएगा। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च होने वाली है तो फरवरी एंड में ये कार लॉन्च हो जाएगी। नंबर 10 पर आती है किया सोरेंटो। सोरेंटो एक प्रीमियम 7 सीटर एसयूवी है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 20 लाख रुपीस से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 30 लाख रुपए के अंदर दिया जाएगा। ये एक बहुत ही ज़बरदस्त और एक बहुत ही अच्छी दिखने वाली 7 सीटर एसयूवी है जिसमें जो लुक्स एंड डिज़ाइन है आपको काफ़ी स्पोर्टी दिया जाता है। इलेक्ट्रिकल्स की बात करते हैं तो फ्रंट में आपको ऑल एलईडीज़ का सेटअप दिया जाता है, वहीं पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको एलईडी इंडिकेटर दिए जाते हैं। इसमें आपको 20 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे और जो ग्राउंड क्लियरेंस है आपको 205 mm का दिया जाता है। इंजन आपको इस कार में ऑफर किया जाएगा 1.6 लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 6 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा और इससे आप माइलेज तकरीबन 22 kmpl तक का निकाल सकते हो। इंटीरियर से बात करते हैं तो आप सात लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे, स्पेस और कंफर्ट को लेकर दिक्कत नहीं आएगी। फीचर्स आपको मिलेंगे 10 inch infotainment system, ambient lighting, 12 inch TFT driver display, steering wheel mounted control, smart cruise control, ADAS system, ऐसे बहुत सारे फीचर्स आपको दिए जाएंगे। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो मिड फरवरी में ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर 11 पर आती है निसान रोग। रोग एक 5 सीटर प्रीमियम एसयूवी है जिसकी प्राइसिंग चालू होगी 14 लाख रुपीस से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 23 लाख रुपीस के अंदर दिया जाएगा। जो कार का लुक्स एंड डिज़ाइन वो काफ़ी बोल्ड और एग्रेसिव है, देखने में कार बहुत ही ज़बरदस्त लगती है और ये कार आपको एक ही झलक में पसंद आ जाएगी। बात करते हैं इसके लाइटिंग वगैरह के बारे में तो फ्रंट में आपको ऑल एलईडीज़ का सेटअप मिलता है, वहीं पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको एलईडी इंडिकेटर दिए जाते हैं। 18 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे और 205 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाएगा। इंजन यहाँ पर आपको दिया जाता है 1.5 लीटर का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 6 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और सीवीटी ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाता है। इंटीरियर से बात करते हैं तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर्स हैं और यहाँ पर जितने भी सेफ्टी रिलेटेड फीचर्स हैं वो आपको बढ़िया ऑफर करवा दिए जाते हैं। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो ये जो कार है यहाँ पर मार्च 2025 में लॉन्च होने वाली है। नंबर 12 पर आती है Hyundai Santa Fe। Santa Fe एक बहुत ही लग्जरी और प्रीमियम क्लास 7 सीटर एसयूवी है जो कि आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगी। इस कार की प्राइसिंग चालू होगी 20 लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन 30 लाख रुपए के अंदर दिया जाएगा। जो लुक्स एंड डिजाइन है वो इस कार का डिसेंट और सिंपल है, पर कार देखने में बहुत ही प्यारी और स्टाइलिश लगती है। वहीं अगर बात करते हैं इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट्स, एलईडी डीआरएल, नीचे आपको एलईडी फॉग लैंप, पीछे आपको एलईडी टेललाइट और आपको एलईडी इंडिकेटर दिए जाते हैं। 20 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे और जो ग्राउंड क्लियरेंस है आपको 197 mm का दिया जाता है। इंजन आपको इस कार में ऑफर किया जाएगा टू लीटर का हाइब्रिड पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको तकरीबन माइलेज मिल जाएगी ट्वेंटी के तक की, सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और एट स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। इंटीरियर से बात करते हैं तो आप सात लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। जो कार में फीचर जैसे क्योंकि ten inch infotainment system, dual zone climate control, heads up display, twelve inch का TFT driver display, wireless charging, six airbags, ABS, EBD, cruise control, ADAS system, ये सब कुछ आपको मिल जाएगा। अब अगर बात करते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो जनवरी एंड में ये कार लॉन्च होने वाली है। नंबर थर्टीन पर आती है निसान तीरा। तीरा एक बहुत ही ज़बरदस्त सेवन सीटर एसयूवी है जिसके आने से फॉर्च्यूनर का मार्केट गिर जाएगा। इस कार की प्राइसिंग चालू होगी तीस लाख रुपए से और इसका जो टॉप मॉडल है वो आपको तकरीबन चालीस लाख रुपए के अंदर दिया जाएगा। जो कार का लुक्स एंड वो काफ़ी शार्प, एजी और बहुत ही मॉडर्न है, देखने में कार बहुत ही बोल्ड लगती है। वहीं अगर बात करते हैं इसके इलेक्ट्रिकल्स के बारे में तो फ्रंट में आपको एलईडी हेडलाइट्स, एलईडी डीआरएल, नीचे आपको एलईडी फॉग लैंप, पीछे आपको एलईडी टेल लाइट और आपको एलईडी इंडिकेटर दिए जाते हैं। 21 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे और 215 mm का ग्राउंड क्लियरेंस दिया जाएगा। इंजन यहाँ पर आपको ऑफर किया जाएगा 2.2 लीटर का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन और 2 लीटर का हाइब्रिड डीजल इंजन, जिसमें आपको सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन दिया जाएगा। इंटीरियर से बात करते हैं तो आप अपनी फैमिली के साथ आराम से ट्रैवल कर लोगे, सात लोगों को बैठने में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। फीचर्स आपको दिए जाएंगे ten inch infotainment system, TFT driver display, dual zone climate control, leather upholstery, steering wheel mounted control, six airbags, ABS, EBD, three drive modes, ADAS system, ये सब कुछ आपको दिया जाता है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी तो ये जो कार है यहाँ पर फरवरी एंड में लॉन्च हो जाएगी। बाकी आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि इन तेरह Suv's में से ऐसी कौन सी एसयूवी जो कि आप आपकी फैमिली के लिए लेना पसंद करोगे। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.